Have you ever wondered how virtual assistant and autoresponding bots actually interacts with you and how they get to know what exactly you are trying to say. Hey what's up guys this is Mukay Joshi and today in this video I am going to talk about natural language processing. Natural language processing क्या होती है and ये कैसे काम करती है और कैसे किसी भी assistant को चाहे वो Siri होगय है चाहे Google assistant होगय है या फिर Alexa होगय है जित्रे भी virtual assistant है या फिर autoresponding bot हैं जैसे हमारे Facebook के bots होते हैं कैसे पता कर पाते हैं कि what exactly we are trying to say हम क्या कहना चाहते हैं हमारी actually में command क्या क्या कि कि किसी भी बातों कहने के 50 तरीके होते हैं किसी चीज़कों अपनी language पचास तरीके से कह सकते हैं और अगर कोई bot आपकी language हो समझता है let's say अगर कोई bot या कोई virtual assistant जैसे गूगल है अगर उसे हिंदी समझ में आती है अगर मुझे एक flight book करने है तो मेरे लिए flight book कर दो मुझे flight चाहिए यहां से यहां तक के लिए कोई flight देख दो बहुत सारे तरीके एक ही line बोलने के तो कैसे उन्हें पता चलता है कि what exactly we are trying to send what is the real command and what are the triggers what are the actions क्या होते है मतलब किसी भी sentence में कोई भी जो command दी जाती है कोई भी जो input ने मिल रहा है उसे वो कैसे process करते हैं इस यूडिया में इस बारे बात करेंगे अब अमित तो call अमित उसे पता कि call एक command है और अमित जिसे हमें call करना है लेट से जो भी यूजर नेम है जो भी contact उसको अच्छ से analyze करके उसमें से जो keyword होते हैं जो जितने भी actions होते हैं जितने भी triggers होते हैं उनको extract करके उनको process करके और फिर as a output सामने अगली application को या अगली script को या app है जो जिसे वो access चीए उसको pass करेता है तो इसमें हम NLP यूजर करते है है यह भूत ही interesting है जिसको deep learning का पता है या जिससे artificial intelligence का पता है तो उसे पता है कि deep learning में क्या होता है हम उसे reply करते हैं, accordingly हमने क्या answer दिया, उस आपसे वो हमें बताता है, आगे instructions देता है, या फिर हमें output देता है, फिर हमें कोई भी चीज गाइड करता है, या हमें कोई भी product show करता है, recommendation, suggestion, anything, एक business point of view से देखें, तो आपके employees कम हो जाएंगे, बहुत इच्छे से मेरे clients को sir कर पाएगा, उनकी queries handle कर पाएगा, ऐसे में जो हमारा bot होता है, वो easily filter out कर पाता है, किस client को, किस support ticket को, जरूरत एक support team की, एक real human being के interaction के, और किसको हम normally, एक कुछ feedback, या कुछ session देखे, या कुछ FAQ या tutorial देखे, या कुछ भी auto generated response हम, जिसकी query out कर सकते हैं, या फिर satisfy कर सकते हैं, या फिर उनकी, उनको help out कर सकते हैं, तो इससे क्या होता है, जो हमारा back end पे, जो हमारा overall financial, जो burden होता है, वो कम होता है, मेरे साबसे का second साबसे, अच की issues का, क्योंकि किसी client के लिए, कोई भी client या कोई भी person आजकी date पर वेट नहीं काना चाहता है, और किसी को जल्दी उनके problem का solution मिल जाया, तो best है, और वो client हमेशा आपके साथ बना रहेगा, उनका satisfaction level रहेगा, वो हमेशा ऊपर रहेगा, now question यह है कि कैसे हम इस Cisco अपने small business या and NLP की service provide करते हैं, Google की अपनी है, और Facebook की अपनी, Facebook की जो है, वो wit नाम से, wit.ai, उसकी site आप जाके check कर सकते हैं, दोनों की अपनी APIs हैं, दोनों की अपने अपने हैं, तो मैं basic बताता हूँ है कैसे काम कैसे करते हैं, जब भी आप किसी user से input लेते हैं, as in voice input, आप उस audio clip को पास क सकता है, आप कैसे output मिल रहा है, आप उस array को analyze करेंगे, आप उस array को further process करेंगे and in response, आप अपने server से client को reply send कर सकते हैं, depending उन्होंने क्या पूछा है और क्या उन्हें जानना है, इस तरीके से बहुत सारे issues आपके अपने clients के, बहुती easily sort out कर सकते हैं, इस तरीके से बहुत सारी अलग-लग application सा जो मुझे लगता है NLP की use हो सकती है, और बहुत बारास होता ही, जैसे आप खुद के assistant बना चाहते हो, let's see, आपके hotel की site है, जहाँ पे आप लोगो आपने chat box डाला वाए, जिस chat box के through, लोग आपको बोल सके है, कोई offer, या कोई deal, या फिर कोई particular plan, या कोई भी में, real life में, real applications में, real project में, इसे बहुत ही easily use कर सकते हैं, मुझे time लगेगा तो मैं बहुत ही जल्दी, किसी भी, maybe Google का ये Facebook किसी में मुझे time लगेगा, तो मैं एक छोटी application बना के दिखा दूग, एक tutorial डालने ही कोशी करूँगा, but for now, इस video में इतना ही, I hope आपको NLP समझ में होगा कि natural language processing actually में होदी किया और कैसे काम करती है और इसको use करने के कौन-कौन से platform में जो available है, जिसको हम use कर सकते हैं, and if you like this video, then let me know in the comment section, and don't forget to subscribe to the channel, because I am going to put more and more videos just like this one, so that you can improve your business and your applications and your business life, and I will see you in the next video.